हेलो फ्रेंड्स, आशा करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसा मछली का बारे में जो कि जिसमें पालन लागत लगभग जीरो के बराबर है और मुनाफा लाखों में है। तो वो कौन सी मछली है और वो क्या खाती है, कैसे खाती है, वो मैं आपको डिटेल्स से जानकारी देना चाहता हूँ। तो आप लोग ध्यान से सुने। तो जैसे कि हम लोग जब भी machli palan करते हैं तो कितने लोग होते हैं जो सिर्फ कतला पालते हैं, या कितने लोग होते हैं जो मिश्रित मछली पालते हैं, या कितने जासर पालते हैं सिर्फ। तो जो मिश्रित मछली पालते हैं जिसमें छः प्रकार का मछली होती है, सिल्वर कार्प, ग्रास कार्प, रेहू, कतला, इसमें से एक ग्रास कार्प मछली है जो कि तालाब में कचरा रहता है, जैसे कि घास हो गया, तीन पत्तियाँ घास हो गया, कोई भी घास हो गया, वो मछली खाता है। तो जब भी आप ग्रास कार्प डालते हैं तो वो मछली खा जाता है। तो ऐसा क्यों ना करें कि sirf ghass carp का ही पालन करें और वो हमारे तालाब में सिर्फ घास खाए और वो ग्रोथ हो जाए।
देखिए, जो आपको ये घास दिख रहा है, ये तीन पत्तियाँ घास है जो हम लोग गाय को देते हैं खाने के लिए, वो भी मैं तालाब में डालने वाला हूँ। देखिए, जब मैं तालाब में डाला इसको तो देखिए सभी मछली यहाँ पे आते हैं और घास खाते हैं। इसमें सही से दिख नहीं रहा क्योंकि धूप इधर सामने से पड़ रहा है, इसलिए यहाँ पे दिख नहीं रहा, पर आपको पानी में हलचल ज़रूर दिखेगा।
ये जो पानी में हलचल आपको दिख रहा है तो यहाँ पे मछली है जो नीचे से खा रहा है घास को। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि मछली को घास खाने से कोई दिक्कत नहीं होता है, बस ये होता है कि आप बीच-बीच में थोड़ा सा दाना देते रहें और घास को खिला करके बड़ा करते रहें। इससे क्या होगा कि आपको पालन लागत राशि जीरो के बराबर हो जाएगा और मुनाफा आपका जितना बड़ा तालाब होगा उसके अनुसार होगा। तो आप जब भी मछली पालन करें तो ऐसा उपाय सोचें कि जिससे पालन लागत राशि जीरो हो जाए। अब देखिए, ये जो है मेरा पूरा मछली घास खा गया है, मतलब कि घास बहुत कम बचा है तालाब में। आप देख रहे हैं जैसे कि मैंने उस समय कितना घास डाला था, अभी कितना कम गया है। तो आप कोई भी घास इसको खिला सकते हैं। ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।